हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Target with knowledge online classes में मैं यादव पांडे आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस क्लास में हम Preposition among के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Preposition among का यूज़ कहां पर किया जाता है। यह वीडियो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है, आप मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे YouTube channel target with knowledge online classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे YouTube channel target with knowledge online classes को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ जो साइड में बेल का आइकन बना है उस पर जाकर भी बेल का आइकन को क्लिक कर दे, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा आपको सबसे पहले मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सकेगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो Among है Among है उसका हिंदी में अर्थ होता है बीच में, ठीक है। Among का हिंदी में अर्थ होता है बीच में, और इसका प्रयोग हम उस स्थिति में करते हैं जब कोई व्यक्ति या वस्तु दो से अधिक व्यक्ति या वस्तु के बीच में हो तो Preposition among का यूज़ किया जाता है, ठीक है। जो Among है उसका हिंदी में अर्थ होता है बीच में, और इसका प्रयोग हम उस कंडीशन में करते हैं जब कोई व्यक्ति या वस्तु दो या दो से अधिक व्यक्ति व्यक्ति व वस्तु के बीच में हो तो उस कंडीशन में Preposition among का यूज़ किया जाता है, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। He is sitting among Ram, Shyam and Mohan, ठीक है। He is sitting among Ram, Shyam and Mohan. वहाँ राम, श्याम और मोहन के बीच में बैठा है। वहाँ राम, श्याम और मोहन के बीच में बैठा है, ठीक है। यहाँ पर राम, श्याम और मोहन तीन व्यक्ति है ना, इस कारण से इसमें Preposition among का यूज़ किया जाता है, ठीक है। जो प्रीपोजिशन होता है उसका यूज़ उस कंडीशन में किया जाता है जब कोई व्यक्ति या वस्तु दो से अधिक व्यक्ति व वस्तु के बीच में होता है। He is sitting among Ram, Shyam and Mohan. वहाँ राम, श्याम और मोहन के बीच में बैठे हैं। यहाँ दो से अधिक व्यक्ति का जिक्र किया गया है, इस कारण से यहाँ पर Preposition among का यूज किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। He distributed his property among poors. वहाँ he distributed his property among poors, वहाँ जो उसकी प्रॉपर्टी है उसको गरीबों के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। वहाँ उसकी प्रॉपर्टी को गरीबों के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, बांट दिया। तो यहाँ पर जो पुअर्स है ये दो से अधिक पुअर्स की बात हो रही है। जो पुअर्स शब्द दिया है इस सेंटेंस में, तो इसमें जो पुअर्स की बात हो रही है ये दो से अधिक है, क्योंकि हमने यहाँ पर पुअर्स लिखा है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर Preposition among का यूज़ किया गया है।
ठीक है, चलिए दोस्तों एक बार रिवाइंड कर लेते हैं। Among का अर्थ होता है बीच में, जो preposition among है उसका हिंदी में अर्थ होता है बीच में, और इसका प्रयोग हम उस स्थिति में करते हैं जब कोई व्यक्ति या वस्तु दो से अधिक व्यक्ति व वस्तु के बीच में हो तो preposition among का यूज किया जाता है। ठीक है, he is sitting among Ram, Shyam and Mohan. यहाँ पर राम, श्याम और मोहन, मोहन है, इस कारण से इसमें preposition among का यूज़ किया गया है क्योंकि यहाँ पर दो से अधिक व्यक्ति है। ठीक है, राम, श्याम और मोहन दो से अधिक व्यक्ति होने के कारण यहाँ पर preposition among का यूज़ किया गया है। इसी प्रकार से he distributed his property among poors, वहाँ अपनी प्रॉपर्टी गरीबों के बीच में बांट दी। ठीक है, यहाँ पर एक गरीब की बात नहीं हो रही है बल्कि यहाँ पर बहुत सारे गरीबों की बात हो रही है। पुअर्स लिखा है ना, तो ये दो से अधिक गरीबों की बात हो रही है, इसलिए यहाँ पर preposition among का यूज़ किया गया है। ठीक है, तो दोस्तों आज का जो क्लास है ये आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को यहाँ क्लास समझ में आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और साथ ही साथ अगर आप वीडियो के ऊपर कुछ कमेंट करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन दिया है, उस पर जाकर वीडियो के ऊपर आप कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए फ़िलहाल बस इतना ही, कल फिर एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक ले नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।